Madhya pradesh में इस समय 3 विधानसभाओं के उपचुनाव चल रहे हैं, साथ ही खंडवा लोकसभा का उपचुनाव चल रहा है। MPtak की जन चौपाल आज पहुंची है जोबट में और यहां पर भी समर जबरदस्त हो रहा है कांग्रेस और बीजेपी के बीच में। तमाम मुद्दे हैं, दोनों पार्टी के अपने दावे हैं। तो जोबट के आज़ाद उद्यान में इस चौपाल के जरिए हम जानेंगे कि आखिर सियासत जोबट की किस तरफ जा रही है। पहले हम आपको मेहमानों का परिचय करा दें। यशपाल सिसोदिया जी बीजेपी की ओर से हैं, प्रदेश प्रवक्ता हैं, और कांग्रेस की ओर से रजनीश सिंह जी हैं, केवलारी के पूर्व विधायक हैं और सेवादल कांग्रेस के Madhya pradesh के प्रमुख हैं। और बीटीपी की ओर से भी यहाँ पर एक आ गए। शुभ नाम क्या है आपका?
मैं NR Bhuariya, भारतीय ट्राइबल पार्टी का प्रांतीय कार्यवाहक अध्यक्ष हूँ।
तो बीटीपी के कार्यवाहक अध्यक्ष भी सामने आ गए हैं। तो इस चौपाल की हम शुरुआत करते हैं बीजेपी के साथ। सर, पहला सवाल आपसे कि आप बताएं कि जनता यहाँ की बीजेपी को वोट आखिर क्यों दे?
केंद्र में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, मोदी जी सशक्त नेतृत्व कर रहे हैं। राज्य में शिवराज जी की सरकार है, सशक्त नेतृत्व कर रहे हैं। और विकास की अवधारणा यदि कहीं से सुनिश्चित होती है तो दिल्ली से मोदी जी से होती है और राज्य से शिवराज जी से होती है। तो जो लाइन है वो लाइन ये कि जो जिस दल की सरकार है उस दल का यदि विधायक बनेगा तो सरकार के साथ विकास के काम जनता यही चाहती है, इसलिए जनता विकास को देखती है। और इस विकास के अंतर्गत अगर हम कहें तो भारतीय जनता पार्टी आज की तारीख में विश्व की सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी है और जनता का विश्वास और जनता का भरोसा उन विकास को लेकर के, उस विश्वास को लेकर के भारतीय जनता पार्टी के प्रति ज़्यादा बड़ा है। और कांग्रेस की गति तो यह हो गई कि न नेता है, न नीति है, न नेतृत्व है। इसलिए हमारे पास तो सशक्त नेतृत्व लेकर के चल रहे हैं और इसलिए हम वोट की अपील करने जा रहे हैं कि जिसकी सरकार उसका विधायक, और उसका विधायक तो काम क्षेत्र में ज़्यादा होंगे। और पहले जिनकी सरकारें हुआ करती थी कांग्रेस की उपेक्षा का शिकार हुआ, ये सब पापड़ जो बेलना पड़ रहे हैं वो तो हमको बेलना पड़ रहे हैं पिछले 15 वर्षों में। 55 वर्षों में अगर कांग्रेस सूद ले लेती तो ये वनवासी क्षेत्र, आदिवासी क्षेत्र ये उपेक्षा का शिकार नहीं होता। एक छत्र राज करने वाली चौपाल से लेकर के भोपाल तक और सड़क से लेकर के संसद तक अगर कांग्रेस की तूती बोला करती थी तो 55 वर्षों में जो अधोसंरचना विकास नहीं हुआ, 55 वर्षों में जो हितग्राही मूलक योजनाएं नहीं बनी, वो हमारे 15 वर्ष में बनी है। इसलिए कंटिन्यूटी चाहिए, इसलिए भारतीय जनता पार्टी की सरकार में विधायक चाहिए।
चलिए अब यही सवाल हम कांग्रेस से करते हैं। सर, आप बताइए कि कांग्रेस को यहाँ का मतदाता वोट क्यों दे?
मैं सर्वप्रथम भारत के स्वतंत्रता संग्राम सेनानी चंद्रशेखर आज़ाद जी की पावन धरा को, इस धरती को प्रणाम करता हूं और हमारी कांग्रेस पार्टी की विधायक रहीं दिवंगत हमारी नेता आदरणीय श्री सुश्री कलावती भूरिया जी को विनम्र श्रद्धांजलि देता हूं। और जैसा आपने प्रश्न पूछा, कि कांग्रेस को क्यों वोट देना चाहिए। कांग्रेस भारत की वो पार्टी है कि जिसका गुलामी से लेकर आज़ाद हिंदुस्तान तक, भारत के संविधान बनाने तक कांग्रेस पार्टी का एक इतिहास रहा है। कांग्रेस ने हमेशा हर धर्म, हर वर्ग, हर संप्रदाय के लोगों को साथ में लेकर चलने का काम किया है। और उससे भी बढ़कर जो विकास आप आज देख रहे हैं, अगर आप जोबट विधानसभा की बात करेंगे कि जब संविधान बना और जब जनमानस पर लोकतंत्र स्थापित हुआ, तब से लेकर अगर आज तक का इतिहास देखा जाए तो मात्र 2 या 3 बार यहाँ से विरोधी दल के प्रतिनिधि चुनकर गए होंगे। जो विकास आज आपको दिख रहा है वो सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस पार्टी के प्रतिनिधियों ने यहाँ पर विकास किया है। खुद स्वयं जो विरोधी सुलोचना जी यहाँ से चुनाव लड़ रही हैं, ऐसा कहीं हुआ है कि नाती तक को कांग्रेस पार्टी ने स्वर्गीय इनके ससुर साहब अमर सिंह जी, अजमेर सिंह जी, इनकी बहू सुलोचना जी रावत जी और इनका नाती विशाल भाई, इन तीनों को कांग्रेस 52 साल से प्रतिनिधित्व इस जोबट विधानसभा का कांग्रेस ने इनके हाथ में दिया हुआ था। जो विकास हैं, चाहे फाटा बांध हो, चाहे आपका यहाँ का जोबट की सिंचाई की परियोजना हो, और चाहे अभी हमारी बहन कलावती जी ने हमारे प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री हमारे नेता आदरणीय कमलनाथ जी को लाकर जो उद्वहन सिंचाई योजना माइक्रो इरिगेशन की जो उन्होंने भूमि पूजन किया और जो उसकी संरचना रची जिसका काम आज चल रहा है, ये विकास किसने किया? स्कूल, अस्पताल, महाविद्यालय, पगडंडियों से सड़क बनाना, रोड बनाना, पुल पुलिया, ये विकास काम किसने किया? ये कांग्रेस ने तो किया, ये कांग्रेस ने किया। इतने वर्षों से कांग्रेस के हाथ में ही प्रतिनिधित्व था। और ये भी एक मैं समझता हूँ कि Madhya pradesh का अजूबा होगा कि जो बरसों से हमारे थे और कोई कैंडिडेट नहीं मिला, हमारा ही अपने परिवार की सुलोचना जी मिली इनको कि जिनको इन्होंने यहाँ से टिकट दिया।
चलिए बीटीपी की ओर से आप बताइए, भारतीय ट्राइबल पार्टी को क्यों वोट दें यहाँ के मतदाता?
मैं सबसे पहले IB24 के माध्यम से
ये MPtak है।
मैं आपको धन्यवाद करता हूँ। रहा सवाल की जो यहाँ की मतदाता है, अब धीरे धीरे जंगल में मंगल करते हुए अब दो जो पार्टी राष्ट्रीय पार्टी चुनाव लड़ रही है उसका शायद अमंगल होने वाला है। और जनता जो अब सोच रही है कि इतने सालों तक आज़ादी के 70-75 सालों तक जो भ्रमित हुआ है वोट के माध्यम से, तो एक तरफ समाज है पूरा इस देश का बहुजन समाज है, जिसको आदिवासी, अनुसूचित जाति, पिछड़ी जाति, मुस्लिम, सिख, ईसाई, ये बहुत समाज के लोग हैं। तो दूसरे तरफ नोटों वाला समाज है। तो अब नोटों वाले जो समाज हैं, तो नोट वाले लोग अब इनके वोट को खरीद नहीं सकते। अब वोट वाले लोग समझदार हो चुके हैं कि हमको अपना वोट अब बेचना नहीं है, और अपने वोट से जब बीजेपी और कांग्रेस की सरकार बन सकती है तो हमारे वोट से अपनी सरकार हम क्यों नहीं बना सकते हैं, ये हमने लोगों को समझाया है।
सिसोदिया जी, कांग्रेस का आरोप है कि आपके पास उम्मीदवार नहीं था, उनके उम्मीदवार को आपने हायर कर लिया।
अपना घर संभाल नहीं पाए और यदि कोई हमारे घर पर, हमारे परिवार पर, हमारी राजनीतिक पार्टी पर विश्वास और भरोसा करे तो हम दरवाज़ा तो बंद ही कर सकते हैं। इसलिए कि भारतीय जनता पार्टी के प्रति जो विश्वास, और कांग्रेस तो टूट चुकी, ईमानदारी से कांग्रेस टूट चुकी। ये जब तक सोनिया गांधी और राहुल गांधी से बाहर नहीं आएंगे, इस कांग्रेस का भला होने वाला नहीं है, नहीं है।
अच्छा, दूसरी चीज विकास उन्होंने गिनाया है कि इसलिए उनको वोट दिया।
विकास इन्होंने भदौरिया जी गिना दिए, लेकिन अगर इतना विकास आपने कर दिया था तो फिर आपकी उत्तर प्रदेश में 4 सीटें आ रही है, Madhya pradesh में आप कहीं खड़े हो नहीं, ग्राम पंचायत से लेकर के जिला पंचायत, जनपद पंचायत और विधानसभा और लोकसभा भारतीय जनता पार्टी की बढ़ती चली जा रही है। तो ये जो विकास के नाम से इन्होंने जो झुंझुना पकड़ा रखा था, उस झुंझुना में के अंदर कंकल नहीं था, खाली बजाते थे कि बजाओ झुंझुना बजाओ। तो इसी कारण से 55-60 साल तक तो इन्होंने यूं ही बिता दी है। और अब जो इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ा है, अब जो मंडियों की स्थिति ठीक हुई है, अब जो अस्पतालों की स्थिति ठीक हुई है, अब जो एजुकेशन की स्थिति ठीक हुई है, अब व्यक्ति चाहता है, इंटरनेट से जुड़ा है, हर बच्चा चाहता है कि मेरा फ्लाई ओवर बने, मेरे अंडरब्रिज बने, मेरे यहाँ 8 लाइन बने, मेरे यहाँ 4 लाइन बने, मेरे यहाँ 6 लाइन बने। तो ये कांग्रेस तो तब की बात कर रही है जब गड्ढों में सड़क थी और सड़क में गड्ढे थे। और इसीलिए भारतीय जनता पार्टी ने उस महिला को टिकट दिया जो उपेक्षा का शिकार हो रही थी। और भारतीय जनता पार्टी कहीं भेद नहीं करती है, हम तो सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास लेकर के चलते हैं मोदी जी के नारे के साथ। तो सुलोचना जी आई हैं तो भारतीय जनता पार्टी की रीतियों और नीतियों पर भरोसा करके आई है। जिस चेहरे को लेकर के कांग्रेस ने सिंधिया जी के नाम पर वोट मांगे थे और धोखा देकर के कमलनाथ जी ने उस कुर्सी को अतिक्रमण कर लिया, हत्या लिया, सिंधिया जी जैसे कद्दावर नेता हमारे पास आ गए तो हमारी ताकत तो फिर बढ़ गई है।
रजनीश जी, इसका जवाब आप ही दीजिए।
जी, ऐसा है, हमारे जो आदरणीय माननीय विधायक साहब हैं, बहुत अनुभवी और बहुत ज़्यादा बार के विधायक और सदन में इनकी अच्छी परफॉर्मेंस रहती है। मैं इस पर यह कहूँगा कि द्वापर, सतयुग, त्रेता, कलयुग, छल क्षुद्र कपट से कोई नहीं बचा, ये भारत का इतिहास गवाह है। उसी के शिकार माननीय कमलनाथ जी हुए। हमारे अपने लोगों को अलग किया गया।
वो वही कह रहे हैं कि सिंधिया जी के दम पे आपकी सत्ता बनी और उनका आपने उपेक्षा कर दी, इसलिए ऐसा हुआ।
नहीं, सिंधिया जी कांग्रेस के नेता थे, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता थे, उनका स्वयं का स्वार्थ था, वो स्वयं स्थापित होना चाह रहे थे, उनको बहुत जल्दबाजी थी स्थापित होने की, इसलिए उन्होंने स्वार्थवश अपने जो समर्थक थे उनको लेके वो भारतीय जनता पार्टी की जो भी उनसे बात रही हो उससे वो अलग हो गए। पर लोकतंत्र में Madhya pradesh की जनता ने अगर विश्वास किया और बहुमत दिया तो वो माननीय कमलनाथ जी को मुख्यमंत्री के रूप में दिया, उनकी सरकार बनाने में दिया। लोकतंत्र का जो आशीर्वाद मिलना था वो भारतीय जनता पार्टी को 2018 में थोड़ी मिला। जनमत तो कमलनाथ जी को मिला, पर अगर कोई घात कर दे, कोई छुरा लेके पीठ में भोंक दे, सामने से लड़ नहीं पाए, पीठ पीछे वार कर दिए, तो जयचंदों का तो इतिहास रहा है। और रही बात सुलोचना जी की, तो इसके पहले सुलोचना जी भारतीय जनता पार्टी की नहीं थी। अरे इन्हीं के भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को धूल चटाने का काम किया उन्होंने, और एक दिन में विचारधारा बढ़ गई। अरे जरा हमारे साथी लोग विचार तो करें, भारत के पूर्व प्रधानमंत्री पंडित अटल बिहारी वाजपेयी जी के उस लोकसभा के सदन के अंदर के प्रधानमंत्री के रूप के भाषण को कि उन्होंने एक वोट की आवश्यकता थी, पर उन्होंने अपनी विचारधारा से अलग किसी भी व्यक्ति की विचारधारा को अपने दल में थोपने का काम उन्होंने नहीं किया। सरकार से वो भले ही अलग हो गए, इस्तीफा दे दिया, पर उन्होंने इसका सौदा नहीं किया। और इसी तरीके से माननीय कमलनाथ जी ने भी अपनी सरकार को बचाने के लिए किसी भी प्रकार का सौदा किसी भी माननीय विधायक से उन्होंने नहीं किया। ये क्या बात हुई? बेंगलोर के रिसोर्ट में आप,
आपने जयचंद शब्द का प्रयोग किया, किसके लिए किया?
मैंने सिंधिया जी के लिए किया।
आप बताइए, सिंधिया जी जयचंद हो गए।
वो इनकी पार्टी में थे तब जयचंद जी थे, हमारी पार्टी में आ जाए तो जयचंद हो जाए। और जिस स्थापित नेताओं की बात कर रहे हैं, अब हमारे आदरणीय सिंह साहब बहुत विद्वान हैं, ये भी मेरे साथ विधायक थे। मैं इतना पूछना चाहूँगा, ये बूढ़ी कांग्रेस कब तक चलेगी, कब तक चलेगी? आज 72-70 साल में दोबारा शादी हो जाए, प्रदेश के नेता, देश के नेता, वाइफ का कार्यक्रम करे, फिल्म में हीरोइन आवे, कमर में हाथ डाल ले, 65, 70, 75 साल की उम्र हो जावे और फिर चुनाव में आ जावे। तो देखिए, युवाओं का है, संगठन का है। हम फिर कहना चाहते हैं कि कांग्रेस की पार्टी की जो दुर्गति हो गई है, अभी आप देखिए प्रियंका गांधी उत्तर प्रदेश में जाके कहती कि मैं दौड़ में हूँ, कौन रोक रहा आपको? आप ही के परिवार की सल्तनत है। मम्मी से पूछ लो, भैया से पूछ लो, चाहे जो कर लो, दौड़ की जरूरत कहाँ पड़ रही है? आपकी रेस में सामने है कौन? आप साथ में रखना किसको चाहते हैं? भारतीय जनता पार्टी का संगठन, भारतीय जनता पार्टी की रीति नीतियाँ, और जिस अटल बिहारी वाजपेयी जी की बात करी है, वो अटल बिहारी वाजपेयी जी जब देश में एक मूर्धन्य राजनेता के रूप में थे तब कांग्रेस तो उनकी आलोचना करती थी, आज दिवंगत हो गए तो आज तारीफ करने लगे। और हमने बेंगलोर ले जाने का काम नहीं किया है। कांग्रेस में टूटन थी, कांग्रेस में फूट था, कांग्रेस में लूट के झगड़े थे, और उस कारण से एक बड़ा घड़ा हमारे प्रति आ गया है और उसके कारण से सरकार अपदस्थ हुई है। और 18 में बहुमत कांग्रेस को नहीं था, ये गलतफहमी निकाल दें। मत का प्रतिशत अगर आप देखेंगे तो भारतीय जनता पार्टी को मत ज़्यादा मिले थे।
तो बीजेपी ने बूढ़ी कांग्रेस बोल के तंज किया है। यहाँ पर जवाब लेंगे कांग्रेस के प्रवक्ता से। बूढ़ी हो गई है क्या कांग्रेस?
कांग्रेस कहाँ बूढ़ी हुई? जब देश की आज़ादी की लड़ाई लड़ रहे थे तब भी कांग्रेस युवा थी, आज भी कांग्रेस युवा है। मैं याद दिला दूं कि 21वीं सदी का सपना और आज जो सबके हाथ में आधुनिक युग का ये इलेक्ट्रॉनिक्स मोबाइल सबके हाथों में गूंज रहा है, हमारे विरोधी उस समय जब हमारे भारत के युवा प्रधानमंत्री राजीव गांधी जी जब वक्तव्य देते थे और जब वो कहते थे कि ना उस फोन का तार होगा, ना उसका खम्बा होगा, ना उसका कोई बेस होगा, मैं ऐसा इंस्ट्रूमेंट लाऊंगा कि चलते हवा में आप बातें करोगे, तो हमारे विरोधी भारत की संसद में फफकारे मार के हंसते थे। आज क्या है? आज प्रत्येक व्यक्ति के हाथ में वो मोबाइल है। ये किसकी then है? इस आधुनिक भारत को बनाने में युवा प्रधानमंत्री आदरणीय राजीव गांधी जी का योगदान है। कांग्रेस कभी बूढ़ी नहीं हुई। कांग्रेस अपने अनुभव के आधार पर सबसे बड़ी, सबसे पुरानी और सबसे तजुर्बेकार पार्टी कांग्रेस पार्टी।
लेकिन कांग्रेस के साथ अब आदिवासी नहीं है, अलग से उनकी पार्टी बन गई है, ऐसा क्यों हुआ?
नहीं, हमेशा कांग्रेस ने हमारे आदिवासी भाइयों के विकास के, उत्थान के, उनके आगे बढ़ने के लिए काम किया है। हो सकता है आपसी मतभेदों के कारण ये स्थिति निर्मित हुई है।
आपकी पार्टी क्यों बनी है? आदिवासी के नाम पे बनी है। कांग्रेस से, बीजेपी से आप संतुष्ट नहीं थे?
हम कांग्रेस और बीजेपी से संतुष्ट अभी भी नहीं है और इसीलिए भारतीय ट्राइबल पार्टी का उदय हुआ है। खास करके जैसे विकास की बात कर रहे हैं दोनों साथी, कांग्रेस के प्रवक्ता जी भी और बीजेपी की तरफ से भी, विकास का मतलब क्या होता है पहले इनसे जानिए। मैं कहना चाहता हूं, मान लिया जाए कि सुदूर गांव के अंदर में कोई आदिवासी बच्चा है, अनुसूचित जाति का बच्चा है, बैकवर्ड का बच्चा है, और लाइट लगी हुई 100 वाट की वहां पर, और वो लाइट के उजाले में पढ़ाई करने के बाद रात में जब 8 है और 9 बज जाता है तो बोलते हैं मम्मी जी रोटी चाहिए, खाने के लिए अनाज नहीं है, 100 वाट का बल्ब जल रहा है, तो क्या ये विकास है क्या? सबसे पहले तो
अनाज है नहीं, अनाज की व्यवस्था नहीं की, आप आरोप लगा रहे हैं।
तो देखिए, मैं आंकड़े बता सकता हूँ, लगभग 85%, 85% उपभोक्ताओं को PDS system के माध्यम से, और अब तो हमने नया नवाचार कर दिया। हमारे जो प्रतिपक्षी साथी खड़े हैं उनको तो माननीय शिवराज जी का इसलिए धन्यवाद देना चाहिए कि जो पैसा एक्ट है 1996 से कांग्रेस ने लंबित लटका के रख रखा था। और देखिए, कांग्रेस की वही नीतियां जो अंग्रेज की हुआ करती थी, फूट डालो और राज करो। आदिवासी को इसलिए नहीं पनपने दिया। पैसा एक्ट को अगर लागू करने का भी कोई दृढ़ इच्छा शक्ति के साथ किसी ने काम किया है, और अब आपका राशन आपके गांव आएगा और काम करेगा आदिवासी परिवार का वो व्यक्ति जो बेरोजगार है, उसको वाहन भी मिलेगा और वो घर घर अनाज भी देगा। और पीडीएस सिस्टम के अंतर्गत मैं इसलिए कहना चाहता हूं, बहुत अच्छा प्रश्न आपने कर दिया, दीपावली तक वो जो राशन मिलता था, जो उसका अधिकार था नियमित वाला, हर महीने वाला, उसके अलावा कोरोना के कारण से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने दीपावली तक का निःशुल्क उसके साथ साथ देने का काम किया। घर घर जा रहे हैं, हम तो थैले दे रहे हैं, हम तो थैले में दे रहे हैं।
ये दावा सुन लिया आपने।
सर, जैसे ये कह रहे हैं, साहब कह रहे हैं कि अनाज की व्यवस्था इन्होंने किया है। आज पलायन इसी क्षेत्र में मैं जब दौरा कर रहा हूँ तो लोग बाग अपने अनाज थोड़ा बोरी में रख करके बाल बच्चे समेत कहीं पलायन हो रहे हैं। तो जब अनाज की व्यवस्था किया है तो पलायन क्यों हो रहा है? आप जवाब दीजिए इसका।
ये बड़ा सवाल है। कांग्रेस और बीजेपी दोनों की जिम्मेदारी बनती है। 55 साल आपने राज किया, माफ कीजिएगा आपने किया, और 20 साल आपने किया। आज भी रोजगार के लिए पलायन करना है, अच्छी शिक्षा के लिए पलायन करना है, अच्छे स्वास्थ्य के लिए पलायन करना है, वजह क्या है? इसकी जिम्मेदारी कांग्रेस की बनती है।
कांग्रेस की इसकी जिम्मेदारी पलायन से इसलिए नहीं बनती कि मैं अपने भाइयों को बता दूं कि कांग्रेस वो पार्टी है जिसने हर एजेंडे में हरिजन, आदिवासी, अल्पसंख्यक, पिछड़े वर्ग के लोगों का ध्यान रखा। मेरे भाई यहाँ खड़े हैं। जब कांग्रेस की सत्ता थी, स्वर्गीय दाऊ साहब अर्जुन सिंह जी इस प्रदेश के मुख्यमंत्री थे, उन्होंने सबसे पहले आदिवासी भाइयों के प्रति उनका समर्पण रहा। चिमनी, टिमना, भपका, गांव सुदूर में जहां तार नहीं थी, बिजली नहीं थी, उन्होंने बिजली पहुंचाने का काम किया। एक बत्ती के कनेक्शन मुफ्त में देने का काम किया ताकि हमारे आदिवासी भाई के बच्चों को शिक्षा मिल सके। दूसरा, स्कूल, अस्पताल खुलवाने का काम किया, रोडों से जोड़ने का काम किया। ये सारे काम किए। फिर वहीं तक हमारी विकास की गाथा रुकी नहीं। जब दिग्विजय सिंह जी राजा साहब इस प्रदेश के चीफ मिनिस्टर बने तो उन्होंने तो पूरी बिजली माफ कर दी, किसानों के 5 हार्स पावर तक के बिजली के बिल माफ कर दिए। फिर वहीं नहीं रुकी, 15 साल से भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी, माननीय कमलनाथ जी काबिज हुए, माननीय कमलनाथ जी काबिज हुए, भारतीय जनता पार्टी के 4 गुने बिजली के बिल बढ़ रहे थे। जब लाइन मैन बिजली के बिल लेकर गली में और गांव में घुसता था और जैसे ही उसकी साइकिल की घंटी टिनिन टिनिन बजती थी तो घर में बैठा हुआ किसान थाली में जो खाना खाता था वो थाली सरकता था कि ना जाने कितने हजार के भारतीय जनता पार्टी की सरकार के बिल आ जाएंगे। माननीय कमलनाथ जी ने तो सत्ता संभालते ही बिजली के बिल को हाफ करने का काम किया।
जवाब सर आपका।
देखिए, पलायन पे मैं इतना जरूर कहूंगा कि जहां जो टैलेंट होता है, जिसकी पारंगतता होती है, जिसकी विशेष विशेषज्ञता होती है, और देखिए हम इसमें भेद नहीं मानते हैं, हम पूरे देश को एक समान मानते हैं। और इसीलिए यदि यहाँ का व्यक्ति अगर गुजरात की तरफ जाता है स्वागत है, गुजरात के अगर इधर आते हैं तो स्वागत है। हमारे भी पड़ोस में जहाँ से मैं प्रतिनिधित्व करता हूँ, राजस्थान से हमारे यहाँ लेबर आती है, हमारे यहाँ से लेबर जाती है, हमने कभी भेदभाव नहीं किया। और देखिए अगर पूरा पूना हम लेवें, देखिए सुनिए मेरी बात सुनिए, मैं आपको कह रहा हूँ ना, अगर पूना को हम लेवें, इंदौर को हम लेवें, कितने बाहरी व्यक्ति आकर के वहां पर रोजगार प्राप्त कर रहे हैं।
सर यहाँ से सिर्फ जाती ही जाती है।
One nation one nation one ration, एक राशन पर एक देश में एक राशन चलेगा। और जैसा हमारा भाई कह रहे थे कि उसके अभाव में चले जाते हैं, तो वो जहां काम कर रहे हैं वहां भी पीडीएस सिस्टम के अंतर्गत उनको अनाज मिलेगा। ये काम किसी ने किया है तो माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है।
कुछ सवाल हम ऑडियंस से लेंगे, यहाँ जोबट के लोग भी मौजूद हैं, उनकी क्या राय है। राजेश जैन है यहाँ पर वरिष्ठ पत्रकार। राजेश भाई, क्या सवाल है? दोनों उम्मीदवार, तीनों पार्टी के लोग आपके सामने हैं,
देखिए, मेरा पहला सवाल इन्होंने बोला था पहले कांग्रेस के नेता द्वापर त्रिपर और कलयुग में हर पार्टी ने छल गया, हमारे साथ छल गया। इन्होंने भी इतने साल राज करा तो जनता वोटरों के साथ इनने भी छल गया। और दूसरी बात, कांग्रेस इतने साल तक सत्ता में रही, फिर भी लोगों को गैस के चूल्हा चलाना पड़ रहा था, पानी लेने 3-3 किलोमीटर जाना पड़ रहा था, तो शिक्षा के नाम पे कुछ भी था तो गलत कहीं ना कहीं कांग्रेस भी बहुत ज़्यादा थी इस क्षेत्र में।
जवाब उन्हीं से ले लेते हैं। सर, आरोप सुन लिया आपने, शिक्षा, स्वास्थ्य किसी भी क्षेत्र में कांग्रेस ने कुछ नहीं किया, लोग परेशान थे, ऐसा आरोप है।
भैया ने जैसा कहा, कांग्रेस ने सत्ता संभाली, स्कूल खुलाए, महाविद्यालय आपके यहाँ खुलाए, ये तो कांग्रेस ने खुलवाए। आज आपके जोबट में अगर आंकड़े निकाले जाएं तो 535 ऐसे स्कूल हैं प्राइमरी के जहां शिक्षक नहीं है, 316 ऐसे स्कूल हैं जहां एक ही शिक्षक वहां पर पढ़ा रहा है। ये किसकी जवाबदारी? सरकार किसकी है? ये जवाबदारी तो वर्तमान सरकार की है। हमारी तो 15 महीने की सरकार रही, उसमें भी हमारी जो नेता थी, दिवंगत नेता आदरणीय श्री सुश्री कलावती भूरिया जी, उन्होंने माइक्रो इरिगेशन की व्यवस्था की, उन्होंने इतनी रोडें बनवाई, इतनी रोडें सैंक्शन करी कि आज एक बहुत बड़ा रोडों का जाल वो यहाँ पर बना के चली गई हैं, जिनका की काम चल रहा है, उनका बहुत समय पीरियड पर उनका काम भी हो जाएगा। ये कांग्रेस ने किया।
जवाब देने में सर आप पे भी सवाल खड़ा कर दिया उन्होंने कि 523 स्कूल ऐसे हैं जो शिक्षक विहीन है।
हाँ, कोई दिक्कत नहीं, मैं जवाब दूंगा। शिक्षकों की कमी और स्वास्थ्य विभाग में चिकित्सकों की कमी, ये प्रारंभिक रूप से इसको हम स्वीकार करेंगे। लेकिन पिछली बार जब कमलनाथ जी की सरकार थी और बहुत स्टाइल से काम करती कांग्रेस, कांग्रेस हवा भी नहीं लगने देती, इस हाथ से इस हाथ में कब रख लेती पता नहीं पड़ता है। इन्होंने आदिवासी क्षेत्र के उन शिक्षकों को जो दूर दराज थे, अन्य डिस्ट्रिक्ट के निवासी थे, कोई छत्तीसगढ़ की तरफ छिंदवाड़ा की तरफ का होगा, कोई Madhya pradesh के रतलाम जिले के, एक ताना बाना बुनाया कि आप ऑप्शन के 3 नाम दे दीजिएगा, ऑनलाइन उसका नाम दिया था, आपकी चॉइस का हम आपको स्कूल दे देंगे। आदिवासी क्षेत्र के Madhya pradesh में 40,000 शिक्षकों के ट्रांसफर कर दिए, पता ही नहीं पड़ा आदिवासी जिनकी नियुक्ति आदिवासी क्षेत्रों में हुई थी। बड़ी स्टाइल से कमलनाथ जी काम करते हैं, पता ही नहीं पड़ता। देखिए, विकास के मामले में जो स्कूल गिना है, जो कॉलेज गिना है, उसके बाद का सफर शायद हमारे मित्र को पता नहीं, रजनीश भैया को। उसके बाद मेडिकल कॉलेज की अगर मैं बात करूंगा तो पूरे कांग्रेस के कार्यकाल में अगर 2 मेडिकल कॉलेज थे, आज हमारे 16, 17, 18, 20 मेडिकल कॉलेज हो गए। अगर हम इंजीनियरिंग कॉलेज की बात करेंगे तब ये इनकी, ये तो देखिए प्रारंभिक में ये चले। अभी हम स्कूल की बात करेंगे तो सीएम राइज जो हमारा स्कूल की कल्पना आ रही है, मेरी विकासखंड में भी मैंने एक स्कूल को तय करवाया, उसमें 3,000 5,000 बच्चे होंगे, 28-30 करोड़ का उसमें बजट होगा, उसके चयन हो गए हैं और हर क्षेत्र में, हर ब्लॉक में उसको प्राथमिकता दी जा रही है। प्रारंभिक दौर में अभी 400 स्कूल सीएम राइज के अंतर्गत हुए। भारत की सरकार इसको बड़ा चिंतन के साथ सोच रही है। और जहां तक विकास की बात, आदरणीय स्वर्गीय सुश्री कलावती भूरिया जी की बात करी थी, मेरा निवेदन है कि वो लेडी अगर इतनी अच्छी थी तो कांग्रेस को फिर आयातित उम्मीदवार क्यों मिला, उसके परिवार के किसी सदस्य से टिकट क्यों नहीं दिया गया? क्योंकि कांग्रेस भेदभाव करती है। पृथ्वीपुर में अगर कोई कोरोना से दिवंगत होते हैं तो उसको वहां पर टिकट इस बात का दे देते हैं कि पिताजी चले गए हैं तो उनका बेटा चुनाव लड़ेगा, क्योंकि वो बड़े घराने का है। और यहाँ सुश्री कलावती का कोई घराना बड़ा नहीं है, वो भी कोरोना से चली गई थी। तो खाली फोटो पर श्रद्धांजलि दी जा रही है, दिल से श्रद्धांजलि कांग्रेसियों ने नहीं दी है।
एक सवाल आपसे है कि शिक्षा स्वास्थ्य के मामले में जैसा आपने बताया, आपके भी दावे हैं, आपके भी दावे हैं, कितना संतुष्ट है बीटीपी?
बीटीपी आज की तारीख में मैं आपको, हमने जब लोकसभा के अंदर में इसका वो निकलवाया तो शिक्षा के अंदर में आदिवासी जहाँ तक जो उनका सबका अलग अलग वो टारगेट है, तो शिक्षा में 1% लोग पढ़ पाए हैं। चाहे तो मैं अभी मोबाइल से निकाल के दिखा देता हूँ। अब ये दावे कर रहे हैं कि शिक्षा में बहुत आगे बढ़ चुके हैं, शिक्षा में आगे नहीं बढ़ चुके हैं। अगर शिक्षा में आगे बढ़ चुके होते या Madhya pradesh के आदिवासी जागरूक हो गए होते तो एक रूल्स बना हुआ है धारा 244 के 13(3) के तहत, उसमें एक टीएसी का मामला है, ट्राइबल एडवाइजरी कमेटी जिसको बोला जाता है, और उसमें सरकार चाहे कांग्रेस की हो चाहे बीजेपी की हो, अगर जब ट्राइबल एडवाइजरी कमेटी जब संविधान ने जब आपको दिया है अधिकार, तो मैं ये चाहता हूं कि जब 20 विधायकों का एक कमेटी बनती है और वो 20 विधायक जो ट्राइबल के होते हैं, एक आदिवासी उसी कमेटी का एक चेयरमैन बनता है और उसका जो संरक्षक जो होता है राज्यपाल जी होते हैं। तो राज्यपाल जी संरक्षक नहीं, आज के तारीख में उसका प्रेसिडेंट आप मुख्यमंत्री हैं, ये असंवैधानिक काम है। जब उनका जो टीएसी लागू नहीं हो पाएगा, राज्यपाल की तरफ से नोटिफिकेशन जारी नहीं हो पाएगा, तो ये आदिवासी विकास कैसे करेंगे?
आप इनका जवाब दीजिए मुझे। वैसी ग्राम सभा के अंदर में भी है, जब पैसा कानून ग्राम सभा लागू है तो पैसा कानून के तहत में भी ग्राम सभा को पूर्ण अधिकार है। वहां पर जितने भी, चाहे रेत का खदान हो, गिट्टी का खदान हो, चाहे ईंट का खदान हो, रोड बनाने का काम हो, वो टोटल आदिवासी अपने प्रस्ताव बना करके राज्यपाल महोदय को देंगे और कलेक्टर उसको इम्प्लीमेंट करेंगे।
उनका दावा है बीजेपी का कि उन्होंने घोषणा की अभी,
लेकिन अभी तक नहीं हुआ ये काम। नहीं, अभी नहीं हुआ। देखिए, मैं ये कह रहा हूँ, अगर होगा तो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, क्या राज्यपाल महोदय ने नोटिफिकेशन जारी किया क्या? आप बात करिए,
देखिए, मेरा कहना है कि 1996 से पैसा की बात करते थे, कांग्रेस ने क्यों लटका के रखा है?
राज्यपाल महोदय ने नोटिफिकेशन जारी नहीं किया है, कैसे लागू हो जाएगा?
हमने तो उसको इन्फॉर्मल, मेरी बात आप बोल रहे थे, मैं बोल रहा था तो एक शब्द भी नहीं बोला आपके खिलाफ।
नहीं, हम ये नहीं कहते, हम आरोप नहीं लगा रहे हैं आपके ऊपर में।
मेरा कहना है कि पैसा एक्ट की अवधारणा को यदि किसी ने सुनिश्चित किया है, और देखिए पीडीसी सिस्टम को जैसा कि भाई ने बताया, वास्तव में इनकी स्वयं की अपनी पंचायत डिसाइड करेगी। प्राकृतिक संसाधनों पर कांग्रेस ने आदिवासियों को पहले महत्व दिया है, मुझे अच्छी तरह से मालूम है। जब नरसिंह और जब प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी प्रधानमंत्री देश के बने थे तो राहुल गांधी जी को और सोनिया गांधी जी को पसंद नहीं आया। उन्होंने सबसे पहले आपत्ति करी है कि प्राकृतिक संसाधनों पर किसी का हक होगा तो अल्पसंख्यकों का होगा, आदिवासियों का नहीं होगा। ये जाकर के उन्होंने इसको यू टर्न दे दिया।
एक बड़ा आरोप है आपके ऊपर।
ये बहुत वरिष्ठ नेता हैं भारतीय जनता पार्टी के माननीय यशपाल सिंह जी सिसोदिया। हमेशा कांग्रेस ने अंदर से, आप भी ये बात जानते हैं कि इतने वर्षों में जो किया आदिवासियों के उत्थान के लिए कांग्रेस पार्टी ने किया, भारतीय जनता पार्टी ने क्या किया? 15 साल के शासनकाल में इस जोबट में भारतीय जनता पार्टी ने क्या किया? और बड़े होशियारी से हमारे बड़े भाई हैं, कह रहे थे कि अब स्कूल को छोड़ो, अस्पताल को छोड़ो, सड़क को छोड़ो, मेडिकल को पकड़ो। तो बताओ ना कि घोषणा तो आपने इतनी कर दी कि मैं समझता हूं कि एक ग्रंथ लिख लिया जाए घोषणाओं का तो कम पड़ेगी पन्ने उसमें, पर इम्प्लीमेंट कहाँ हुआ? धरातल में दिख कहाँ रहा है? आप अपनी जोबट की बात कर रहे हैं, मैं जिस जिले से सिवनी से आ रहा हूं, आज 6 साल हो गए माननीय मुख्यमंत्री जी को मेडिकल कॉलेज की घोषणा किए हुए, आज तक नहीं बनाया, आज तक नहीं बनाया।
कुछ ऑडियंस से और सवाल करेंगे। आप बताएं, जोबट के आप निवासी हैं, इस चुनाव को आप कैसे देखते हैं, किस तरीके का उम्मीदवार चाहते हैं, और जो दो नेता खड़े हैं, तीन नेता, इनसे कोई सवाल आपका?
सर, ये दोनों कांग्रेस और बीजेपी ने इस विधानसभा पे और झाबुआ अलीराजपुर दोनों जिलों पे लगातार इन्होंने बारी बारी से राज किया है। दोनों भी ये पब्लिक को बेवकूफ़ बनाने के लिए एक दूसरे के ऊपर आरोप लगाते रहते हैं। इन्होंने काम कुछ भी नहीं किया, मैं बता रहा हूँ। एशिया का सबसे पिछड़ा जिला है अलीराजपुर शिक्षा के क्षेत्र में, दोनों ने काम नहीं किया। अभी कुछ समय पहले शिक्षक यहाँ पे जो पढ़ा रहे थे उनका ट्रांसफर अन्य जिलों में कर दिया, जबकि यहाँ पे 523 से ज़्यादा स्कूलों में अभी भी टीचर है ही नहीं। 400 स्कूल ऐसे हैं जहाँ पे सिंगल टीचर है। इसके ऊपर ये कोई ध्यान देने वाले नहीं है। और रोज यहाँ पलायन इतना है सर कि आप अगर क्षेत्र में जाओ तो एक गांव, हर गांव में ऐसे मकान मिलेंगे जिसमें 30 या 20 मकान ऐसे होंगे जहां से पलायन नहीं होता है, वरना हर घर में से पलायन करते हैं। इन्होंने रोजगार दिया ही नहीं। और जब रोजगार देने की बारी आती है तो शिवराज मामा बोलते हैं कि तुम दारू बेचो, बनाओ, और उसको फिर उसके बाद बीमार हो जाएंगे, बीमार हो जाएंगे तो आयुष्मान कार्ड थमा देंगे, तुम इलाज कराओ। तो ये सारा के सारा फंडा आदिवासियों को निपटाने का है, ये विकास करने की कोई मंशा नहीं है इनकी।
चलिए जवाब दोनों पार्टी से ले लेते हैं। सर, और सुन लिया होगा आपने आरोप,
विकास करने की मंशा यदि नहीं होती तो गांव-गांव में सीमेंट कंक्रीट रोड नहीं होते, प्रधानमंत्री आवास नहीं होते, 24 घंटे लाइट नहीं होती। और जहां तक भाई ने कहा कि दारू पिलाने की बात और दारू बनाने की बात है, इस प्राकृतिक संसाधनों में आदिवासियों का उस महुड़ा और ताड़ी पर अपना एकाधिकार है और इसलिए कि वो रोजगार से लड़ेगा और आत्मनिर्भर बनेगा। और उसी को लेकर के माननीय मुख्यमंत्री श्री शिवराज जी नौकरी देने के बजाय, नौकरी करने के बजाय नौकरी लेवे, खुद नौकर रखने की बात करें, इस प्रकार की व्यवस्था हम सुनिश्चित कर रहे हैं। और इसी कारण से जो पैसा एक्ट है, उस पैसा एक्ट को लागू करने की जो बात की जा रही है उसमें सारी चीजें सन्निहित है।
तो ये जो रोजगार का फार्मूला है इससे आप कितना संतुष्ट हैं?
रोजगार के फार्मूले मात्र ये जो दावे जो किए जा रहे हैं ये बिल्कुल झूठे दावे हैं। और अगर ये रोजगार के अगर ये इसको संपूर्ण कर दिए होते तो शायद ही हमारे समाज के आदमी, आदिवासी समाज के आदमी आज गांव छोड़ करके, अपने परिवार छोड़ के, अपने माँ बाप, अपने गांव को छोड़ करके बाहर जाते। और वहाँ भी जैसे आप कह रहे हैं कि गुजरात में भी जाओ, चाहे दिल्ली जाओ, चाहे भोपाल जाओ, चाहे कहीं भी जाओ, क्या कोई महसूस कर सकता है कि जो काम करने के लिए जो आदमी जब गया है तो उसकी पत्नी कहाँ काम कर रही है, उसका आदमी कहाँ काम कर रहा है? ये कितना बड़ा अपराध है, संवैधानिक अपराध मैं तो समझता हूँ इसको, कि जब आप उसको एक जगह उसको काम नहीं दे पाए और दावे कर रहे हैं कि हमने विकास किया है और ये सब कुछ किया है। आज अगर विकास किए होते तो पढ़ा लिखा व्यक्ति को अभी मैं आपसे कह रहा हूँ, 1.5-2 महीने पहले यहाँ के रोजगार मांगने वाले युवक पढ़ लिख करके शिवराज मामा के पास पहुंच गए थे, लेकिन उन्होंने क्या किया, उन्होंने पुलिस के माध्यम से डंडे से ठुकाई करवाया उसकी, ये सबको मालूम है। अच्छा, और यहाँ जब सामाजिक काम करने वाले बहुत सारे ऐसे जो लोग हैं, जो कर्मचारी लोगों का ऐसे ट्रांसफर करवाए जैसे यहाँ से वहाँ, यहाँ से वहाँ ट्रांसफर करवा दिए गए। कर्मचारी बहुत परेशान है, 200-300 किलोमीटर जाकर के बेचारे नौकरी कर रहे हैं। ये सब कितना बड़ा अपराध है।
आरोप आप पे भी लगा है, जो आरोप लगाया गया है कि आपने भी कुछ नहीं किया।
कांग्रेस पार्टी ने जो कुछ किया है वो कांग्रेस पार्टी ने ही किया है। हमारे भाई ने भी उस बात की पुनरावृत्ति की कि स्कूलों में शिक्षक नहीं है, उन्होंने भी आंकड़े यही दिए, उनकी भी पीड़ा यही थी। लगातार 18 वर्षों से भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, लगातार क्या वो व्यवस्था को सुचारू रूप से नहीं चला सकते थे? हमारा तो मात्र 12 महीने 15 महीने का समय था, उसमें भी मात्र 10 और 11 ही महीने सरकार काबिज रही, 2-3 महीने तो बनाने में और उसी में लग गए, चुनाव आ गए बाई इलेक्शन के, उसमें निकल गए। सबसे ज़्यादा जवाबदेही तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार की थी। न्यू तो कांग्रेस ने रख दी थी, आधारशिला तो कांग्रेस ने रख दी थी, ये तो उसको सुचारू रूप से चला भी नहीं रहे हैं। मेरे को और बातें क्या ध्यान आती है, इनके नारे थे, बहुत हुई महंगाई की मार, अब की बार, अब क्या हुआ? अब तो ये नारा हो गया कि बहुत हुई महंगाई की मार, अब तो रहम करो मोदी सरकार। डीजल कहाँ गया, पेट्रोल कहाँ गया, डीएपी कहाँ गई, यूरिया कहाँ गई, अन्नदाता किसानों के हित में क्या हुआ? आज सबसे ज्यादा कौन कौन प्रताड़ित है? अन्नदाता किसान प्रताड़ित है, युवा प्रताड़ित है।
कहाँ गई सरकार? सीधा सवाल।
देखिए, इनको जनरल नॉलेज की कमी है। डीएपी पर सब्सिडी है, डीएपी पर 1200 रुपए की सब्सिडी है, गैस के चूल्हे दिए हैं वो नजर नहीं आता है, प्रधानमंत्री आवास नजर नहीं आता है, रोजगार की बात कर रहे हैं। कांग्रेस से पूछिए, ऐसा व्यवधान होगा तो मुझे थोड़ी। देखिए, मेरी बात सुनिए, ये कांग्रेस के लोगों ने हमेशा बरगलाने का काम किया है, गैस की टंकी देने का किसी ने काम किया। और देखिए, जहां तक चूल्हे की बात है, आपके कार्यकाल में तो चूल्हे ही नहीं थे। आपके कार्यकाल में चूल्हे और गैस की टंकी बड़े लोगों को सुशोभित होती थी। ये तो नरेंद्र मोदी जी की दृढ़ इच्छा शक्ति है, उन्होंने 8 करोड़ गैस कनेक्शन दिए, 8 करोड़ आदिवासी क्षेत्र में आम जनों को।
कोई सवाल है आपका?
जी, मैं आदिवासी एरिया से, ग्रामीण से आता हूँ। मैं कांग्रेस से पूछना चाहता हूँ, मैं 2003 में बहुत छोटा हुआ करता था। ग्रामीण में न बिजली थी, न कुएं थे, न आवास थे, कुछ भी नहीं था। ग्रामीण में अगर विकास किया तो श्री शिवराज सिंह चौहान ने किया है। आवास तो उसने दिए, रोड उसने दिए, कुएं उसने दिए, 1 रुपये अनाज दिया उसने दिए। ये कांग्रेसी ने क्या दिया? बिल्कुल झूठ बोल के आदिवासी को गुमराह कर रहे हैं। बिल्कुल विकास किया है तो मोदी जी ने किया है। किसानों को पैसे खाते में कौन डाल रहा? मोदी जी डाल रहा किसानों को। इनसे पूछना चाहता, दिया क्या है कांग्रेस ने?
और कोई बोलेगा? जी बताइए क्या?
सर, खेती में बिजली का स्तर क्या है? खेती
2 मिनट, 2 मिनट, 2 मिनट।
किसानों के हालत पलायन करने के बहुत सारे कारण हैं। खेती में एक तो बिजली की सुव्यवस्था नहीं है, पैसे 15-15 हजार भराने के बावजूद 10 घंटे ही बिजली मिलती है।
हाँ,
किसान को 15 घंटे 15-15 हजार भराने के बाद 10 घंटे ही बिजली दी जाती है, जबकि आज किसान को 24 घंटे बिजली चाहिए। बिजली नहीं होने के कारण फसल का सही उत्पादन नहीं मिल पाता है।
आप कुछ बोलेंगे और कोई बताइए।
गायब हो गई। गैस टंकी भी 1000 रुपये कर दिया, एक अधेला नहीं मिलता सब्सिडी, और तेल 30 रुपये था वो 70 रुपये हो गया है।
पहले राजीव गांधी ने खुद न माना था कि हम 1 रुपये पहुंचाते 10 पैसे आते हैं। आज इनकी बिल्डिंगें देख लो, जिनके झोपड़े थे, आज पूछो इनसे, ये बिल्डिंगों में क्यों ले रहे हैं? बिल्डिंगों में मोदी जी शिवराज सिंह के कारण रह रहे हैं, तो इनके पास पैसे नहीं थे। झोपड़े देख लीजिए कितने हैं, ये 4 व्हीलर में घूम रहे हैं, जो साइकिल थी आज से 15 साल पहले शिवराज सिंह के कारण।
तो MPTak की जन चौपाल में आपने देखा कि नेताओं के अपने दावे हैं, दोनों ही पार्टी विकास के दावे कर रही हैं, जो भी कह रहे हैं कि जो भी कुछ किया है वो उन्होंने ही किया है। अब 30 अक्टूबर को यहाँ का मतदाता तय करेगा कि कौन पार्टी के दावे सही हैं, किसके गलत हैं। फिलहाल इस जन चौपाल पे आपकी राय ज़रूर दीजिएगा।